मैं Sujeet Kumar Singh advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन ट्रेनिंग शेड्यूल में। अभी जो आप वीडियो देखने जा रहे हैं हमारी लाइव क्लासेस का वीडियो है, जिसमें हम आपके साथ VBA micro Programming में कैलकुलेशन का बात को करेंगे। और प्लीज ये वीडियो को पूरा तक देखें, क्योंकि इसके रात में लास्ट में मैंने होमवर्क की जिक्र की है, प्रैक्टिस के बारे में जिक्र किया है कि सिर्फ वीडियो देखने से समझ में नहीं आएगा जब तक उसकी आप प्रैक्टिस ना करेंगे। सो प्लीज इस वीडियो को पूरी की पूरी कंप्लीट देखिए। और मेरे और भी वीडियो के लिए यूट्यूब पे IPT India को सर्च करें तो मेरे बाकी डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। IPT India YouTube पे सर्च करेंगे तो मेरे कई सबसे ऊपर वीडियो 2100 वीडियोज मिलेंगे। तो आज हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम बात कर रहे हैं VBA micro Programming, और VBA micro Programming पे हम वेरिएबल यूज करके कैलकुलेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। कैलकुलेशन कि किस तरह से वेरिएबल का यूज करके हम कैलकुलेशन करेंगे। जिन्होंने मेरी Excel की क्लास ली है उनको याद होगा मैंने जब फॉर्मूला स्टार्ट किया था तो मैंने उनको कैलकुलेशन वाला बताया था। वही चीज हम यहाँ करने वाले हैं, लेकिन VBA micro Programming की मदद से। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि हमारे पास एक data है जिसमें कुछ नंबर्स है, जैसे सेल्स है, क्वार्टर वन और क्वार्टर टू का सेल्स है, और हम यहाँ इन दोनों को कैलकुलेट करके हम ग्रोथ निकालना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे वेरिएबल लेता हूँ कि dim quarter one comma quarter two as a long. अब देखिए एक ही कास्ट के दो अगर वेरिएबल हो तो आप एक साथ डिक्लेयर कर सकते हैं। फिर मैं यहाँ पे आर एज ए डबल कर दिया। डबल क्यों लिया? क्योंकि हम परसेंटेज निकाल रहे हैं तो परसेंटेज डेसिमल में होता है, इसलिए हमने लिया। फिर क्वार्टर यहाँ पे हम देते हैं कि क्वार्टर वन इक्वल टू, चले यहाँ पे range A2 dot value, range का स्पेलिंग मिस्टेक है, डॉट वैल्यू, और यहाँ पे हम quarter two equal to range B2 dot value. अब हम आर पे कैलकुलेट कर रहे हैं कि latest minus oldest, quarter two minus quarter one divide by quarter one. ये हमारा ग्रोथ निकालने का, जो हम ग्रोथ निकालते हैं उसका ये है, मतलब कि रोल फॉर्मूला है, Tricks है। तो रिजल्ट हमारा आर पे स्टोर हो गया और हमें सी के ऊपर इसको स्टोर करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे range C2 dot value equal to R। तो ये हमारा हो गया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इसको मैं रन करूंगा तो मेरे किसी एक सेल पे ही जाएगा, एक सेल पे ही जाएगा। लेकिन मुझे इसको करना है ओवरऑल जितना data है उसके ऊपर। तो इस पे अगर हम बात करें तो हमें दो तरीके हैं कि हमें इस फॉर्मूले को बार बार, इसको बार बार रिपीट करना होगा, इस कोड को हमें बार बार रिपीट करके लिखना होगा। यहाँ पे जहाँ 2 है वहाँ 3 हो जाएगा। तो ऐसे करने से तो ये मैनुअल हो जाएगा, मतलब कि ये डायनेमिक नहीं रहेगा। तो ऐसा ना करके हम लूप का इस्तेमाल करते हैं, लूप का इस्तेमाल। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि 4 equal to 4 I equal to, चले 1 2 कहाँ तक है A7, तो यहाँ पे A7 7 तक कर दिया। इसको भी ऑटोमेट किया जा सकता है, लेकिन फिलहाल हम इसको 7 रखते हैं और नेक्स्ट कर देते हैं। अब क्या होगा कि इस कोड को 7 बार रन करेगा, कौन से, मतलब 4 के बाद और नेक्स्ट I से ऊपर। तो लूप लगाने का तरीका है कि 4 आई क्या है, ये भी एक वेरिएबल है, जैसे कि आपका क्वार्टर 1 क्वार्टर 2 are है, इसी तरह का वेरिएबल है। हमने यहाँ डिफाइन नहीं किया, आप डिफाइन भी कर सकते हो, लेकिन जनरली हमें डिफाइन करने की जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है सर। तो लेकिन फिर भी ए हमेशा A2 को ही करेगा ना। अब आई क्या है इसको एक बार समझिए। आई क्या है, आई एक वेरिएबल है। एक क्या काम है इसका, ये लूप को काउंट में रख, लूप को ये करता है, मतलब कि काउंट करता है कि भाई कितना बार हमारा लूप चल चुका है। तो यहाँ पे जहाँ पे हमारा A2 है इसको हटाते हैं और इसके जगह पे हम यहाँ पे आई को देते हैं, इसको भी। तो यहाँ पे मैं एक बार समझा देता हूँ इसको आखिर काम कैसे कर रहा है। एक मिनट मैं इसको लिख देता हूँ, उसके बाद समझाता हूँ।
तो इसमें अब यहाँ पे मैं अल्ट F8 press करता हूँ। अल्ट F8 क्या होता है, स्टेप इन्फो होता है। डिबग में जाएंगे तो स्टेप इन्फो होता है। ये क्या करता है, लाइन बाय लाइन कोड को एक एक करके रन करता है। तो इसने रन किया तो यहाँ पे आई क्या है हमारा 1 है, तो यहाँ पे क्या हुआ, ए और 1 मिल कंबाइन होकर A1 बन गया। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारा A1 पे हेडिंग है, तो हम 1 से नहीं, हमें 2 से करना है। तो खैर तो मैं i plus 1 यहाँ कर दूंगा। एक तरीका ये है कि i plus 1 आप यहाँ कर दें और यहाँ भी प्लस, तो I 1 है प्लस 1 होके A2 बन जाएगा, इस ए रिजल्ट 2 हो जाएगा, और ए के साथ जब कंबाइन होगा तो ए हो जाएगा A2 और ये हमारा हो जाएगा B2। अब देखिए क्वार्टर 1 पे 85 और यहाँ भी 85 स्टोर हो गया। अब 85 माइनस 85 डिवाइड बाय 85 रिजल्ट 0 आएगा, नो ग्रोथ, और उसको CI C2 पे कर देगा। जब ये नेक्स्ट टाइम चलेगा तो आई हो जाएगा आपका 2, तो यहाँ पे 2 प्लस 1 3, तो A3 B B3 और C3 इसी तरह से हो जाएगा और इसी तरह से कैलकुलेट करेगा। तो लूप का इस्तेमाल हम इसलिए करते हैं, ठीक है। 0 आ जाए, ये खाली ब्लैंक है ना, इसलिए तो हम 7 तक रिजल्ट आ गया। तो यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं कि यहाँ पे जो हमने +1 किया है, इस +1 को ना करेंगे, हम 2 2 7 कर देते हैं। यहाँ हमें +1 करने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है सर। तो जब चलेगा तो फर्स्ट टाइम 2 ही होगा और हमारा यहाँ पे रिजल्ट दे देगा। इस कोड में किसी को डाउट है? अमित जी, मुनीष जी, संतोष जी, एनी डाउट्स?
नहीं सर, कोई डाउट नहीं।
No doubt.
Okay, तो इसी तरह से आगे भी हम करते हैं। अब अगला एग्जांपल पे चलते हैं। अगला एग्जांपल हमारे पास है, यहाँ पे हमारे पास मान लीजिए कि प्रिंसिपल है, हमारे पास रेट है और हमारे पास टाइम है, और हमें अमाउंट निकालना है 50,000, ये हमारा हो जाता है 8%, टाइम हो जाएगा 3 साल। 85,000, 7% 5 साल।
ये हमारा data है, तो हमें यहाँ पे इसका ए निकालना है, अमाउंट निकालना है। तो हालांकि अमाउंट के लिए हमारे पास होता है फॉर्मूला FB future value का, future value rate divide by 12, time multiply by 12, और ये हमारा रिजल्ट दे देता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये इनबिल्ट फॉर्मूला है, हमें ट्रस्ट नहीं है। हम चाहते हैं अपना मैथमेटिकल फॉर्मूला का इस्तेमाल करना। मैथमेटिकल फॉर्मूला क्या होता है? मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है कि P मतलब कि अमाउंट इक्वल टू, इसको amount equal to P multiply by 1 plus R divide by N power of T multiply by N। Muni ji यही होता है ना, क्योंकि आप बैंकिंग सेक्टर में है तो आपको ज्यादा पता होगा।
हाँ जी, ठीक है।
तो अब इसको हमें इसके जरिए कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे subject RR bracket open close, RR नहीं देते, यहाँ पे IN देता है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे वेरिएबल लेते हैं कि dim p as a long, dim r as a double। क्यों? क्योंकि आपका परसेंटेज जो होता है डेसिमल में होता है, इसलिए हमेशा डेसिमल वाली हमेशा डबल में आएगी। और
सर रिकॉर्डिंग परमिशन चाहिए था।
एक मिनट दे दिया सर, डिम यहाँ पे डिम और हमारा टी एज ए, हम इसको बाइट या इंटीजर दे सकते हैं क्योंकि कमी होता है ना, तो ईयर में होता है। अब यहाँ पे मैं लूप लगाऊंगा। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि आप लूप में कभी वेरिएबल को डिक्लेयर नहीं करेंगे। इस चीज का ध्यान रखिएगा कि लूप में वेरिएबल को डिक्लेयर नहीं करना है। कि फॉर I equal to चले 2 2 कितना है, इसको हम आगे ऑटोमेट कर देंगे कि अब अपने आप data ले लेगा। फिलहाल तो आप मैनुअली लिखिए, 5 तक चले, तो यहाँ पे 5 और नेक्स्ट I. अब जो भी कोडिंग करना है इसमें करना है क्योंकि रिपीटेशन है। तो हम यहाँ देते हैं कि p equal to चले रेंज a, उसके साथ कंबाइन हो गया i dot value, r equal to range b, b के साथ कंबाइन हुआ i dot value, और t equal to range रेंज और यहाँ C और C के साथ हमने I को कंबाइन किया एंड डॉट वैल्यू। अब उसके बाद अब यहाँ रिजल्ट के लिए भी एक R ले लेते हैं कि dim R as a double, क्योंकि डेसिमल प्लेसेस भी आ सकता है इसलिए हम डबल ले लिए। और फिर यहाँ देते हैं कि R equal to चले P multiply by 1 plus R divide by 12, N 12 है, मंथली है इसलिए, power of T multiply by N। ठीक है सर।
सर are दो बार लिया है, वो ले सकते हैं क्या सर?
R कहाँ दो बार है? अच्छा ये R, अच्छा R नहीं नहीं नहीं, नहीं ले सकते, R E कर दीजिए।
ऊपर sir.
एक नाम के दो वेरिएबल नहीं हो सकते, याद रखिएगा ये चीज। ओके, अब मैं रिजल्ट को यहाँ पे कर देता हूँ रेंज, C के जगह पे D, D के साथ हमने I को कंबाइन किया and equal to R E, result को पास आउट कर दिया। अब मैं इसको यहाँ से प्ले करूँ या फिर मैं यहाँ पे भी जाके डेवलपर में जाके मैं प्ले कर सकता हूँ, माइक्रो में जाके, या फिर हम यहाँ बटन के थ्रू भी इसको करवा सकते हैं। बटन ड्रॉ किया और यहाँ पे अपने बटन को सिलेक्ट करके ओके कर दिया। बटन पे जो लिखा हुआ है उसको चेंज कर दीजिए। मैं यहाँ पे कैलकुलेट या रन कैलकुलेट, अब बटन पे कैलकुलेट बटन पे क्लिक करूंगा तो देखिए सारा कैलकुलेट हो गया। ठीक है।
Yes sir.
अब यहाँ पे हमने मैथमेटिकल कैलकुलेशन को इस तरह से किया हुआ है। अब चलिए एक और कैलकुलेशन दिखाता हूँ। वैसे मुझे MRA निकालना है, MRP निकालना है, तो लूप आप लगा लेंगे क्या, यहाँ पे कॉस्ट है और मुझे यहाँ पे MRP देना है, ये हमारे पे कॉस्ट है। तो कॉस्ट में क्या है कि भाई 85 रुपीज अगर मैन्युफैक्चरर कॉस्ट है तो मैन्युफैक्चरर क्या करेगा, इस पे 5% ऐड करके डिस्ट्रीब्यूटर को दे देगा। डिस्ट्रीब्यूटर क्या करेगा, अपने खरीद पे वापस वो 10% ऐड करके रिटेलर को दे देगा और इसको होलसेलर को दे देगा। होलसेलर 15% ऐड करके रिटेलर को, रिटेलर 20% ऐड करके देगा किसको, कंज्यूमर को। तभी यहाँ पे MRP निकालना है। तो चलिए इसके लिए भी हम VBA programme लिखते हैं।
और यहाँ पे मैं सब्जेक्ट MRP और यहाँ पे देता हूँ dim C as a long और डिम आर हाँ आर ले लीजिए, आर एज ए डबल, और आर इक्वल टू हमने यहाँ फोर लूप लगाना हुआ ना, हाँ 4 I equal to चले 2 टू कहाँ तक, 7 तक, नेक्स्ट I, और यहाँ हो जाएगा आर इक्वल टू are नहीं C equal to range A के साथ आई को कंबाइन कर दिया हमने। अब सब वेरिएबल क्यों ले रहे हैं? वेरिएबल लेने का पर्पस इसलिए है क्योंकि अगर वेरिएबल ना लेंगे तो इतना हर जैसे पी के जगह पे मुझे ए लिखना पड़ेगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन लेंदी हो जाएगा, इसलिए हम पहले उसको वेरिएबल पे स्टोर करते हैं, then variable को कैलकुलेट करते हैं ताकि इजीली कैलकुलेशन। उसके बाद यहाँ पे हम देते हैं कि r equal to C plus C multiply by 5 0.05%। Percent का सिंबल नहीं लेता है तो आप ये कर सकते हैं कि 5 डिवाइड बाई 100 या फिर आप डेसिमल में लिख दें। अब यहाँ पे r equal to r plus r का, क्योंकि मैं रिटेलर होल डिस्ट्रीब्यूटर को दे दिया गया, डिस्ट्रीब्यूटर क्या कर रहा है कि अपने खरीद पर खरीद का 10% ऐड करेगा। तो खरीद कौन सा है, आर पे स्टोर है, इसलिए हमने आर दे दिया। और हर कोई अपने खरीद पे परसेंटेज को ऐड करेगा, तो हम इसी को कॉपी कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक दो चीज देखिए कि आप उसी वेरिएबल को कैलकुलेट करके उसी वेरिएबल पर स्टोर कर सकते हैं। जैसे देखिए आर पे ही आर की कैलकुलेशन करके हम स्टोर कर रहे हैं। आप ऐसा Excel में नहीं कर सकते कि आप A1 पे वैल्यू रखें और A1 plus 10 करके A1 पे ही फॉर्मूला लगाए, नहीं चलेगा, आपको V1 पे करना पड़ेगा। लेकिन VBA में जिस वेरिएबल पे आपने जिस वेरिएबल को कैलकुलेट कर रहे हो आप उसी पे उसको स्टोर कर सकते हो। फिर रेंज B के साथ I को मैंने कंबाइन किया, डॉट वैल्यू इक्वल टू हमने कर दिया R। अब मैं MRP को अपने हिसाब जैसे रन करना चाहते हो वैसे रन कीजिए। आप शॉर्टकट भी बनाना चाहो तो ऑप्शन पे जाके आप शॉर्टकट भी बना सकते हो, एंड रन। अभी डेसिमल में आया, मैं डेसिमल नहीं चाहता, तो कैसे करेंगे इसके लिए? तो आप इसमें एक, अगर आप डेसिमल हटाना ही चाहते हैं तो इंट का फॉर्मूला लगा दीजिए, ये इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा आर को। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ ये कर सकते हैं कि dim p as a long, और यहाँ पे आप इसी के ऊपर कर सकते हैं कि p equal to are, और यहाँ पे p कर दीजिए, क्योंकि लॉन्ग है तो डेसिमल को राउंड ऑफ करके ही वो लेगा। ठीक है, समझ आया सर? किसी को डाउट?
नहीं सर, क्लियर हो गया।
ओके, तो अब आप क्या करें कि इसी चीज को रेफरेंस में लेते हुए, ठीक है, इसी चीज को रेफरेंस में लेते हुए मुझे इसके 10 एग्जाम्पल बना के भेजें। ठीक है, हो जाएगा सर? 10 एग्जाम्पल बना
कोशिश करते हैं सर।
के भेजिए। ठीक है, भेजिए, मैं वेट कर रहा हूँ। ये रिकॉर्डिंग मैं अभी यूट्यूब पे डाल दूंगा। वीडियो देखा है, ये वीडियो मेरी लाइव क्लासेस रात के 10 बजे की क्लासेस थी, जो कि मैंने 3 मई को लिया है। इसमें 3 से 4 बच्चे थे, तो हमारी ऐसी ही डेली बेसिस पे 3 से 4 बच्चों की बैच चलती है। आप हमारे साथ लाइव कनेक्ट होते हैं, मुझसे बातचीत करते हैं इस जूम ऐप के थ्रू। और हम पहले 3-4 class as a free demo देते हैं, तो आप मेरी वेबसाइट iptindia.com पे जाएं एंड डेमो क्लासेस को एनरोल करें और 3, 4, 5 क्लास लेके देखें, अच्छा लगा तो फिर आप कोर्स को एनरोल करेंगे। या फिर हमारी पेन ड्राइव भी सेल होती है, तो आप मेरी वेबसाइट iptindia.com से हमारी रिकॉर्डेड पेन ड्राइव को भी ले सकते हैं। साथ में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है, तो आप मेरी वेबसाइट iptindia.com पे जाके या फिर मेरी नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करके मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। मैं हमेशा आपके फोन का जवाब देने के लिए रेडी रहूंगा। और हमारी बाकी के वीडियोस देखने के लिए IPT India को यूट्यूब पे सर्च करें, आपको पूरा मिल जाएगा। अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे।